दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एलिमेंट्स एप्लीकेशन को किस तरीके से यूज़ किया जा सकता है, क्या आप इस एप्लीकेशन से पैसे कमा सकते हैं या नहीं कमा सकते हैं और किस तरीके से आप इस एप्लीकेशन में अपना अकाउंट बनाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहां पर एक छोटी सी डिटेल दे दूं। दोस्तों इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है भारत की सरकार ने और उसके साथ साथ यहाँ पर president of India, sorry vice president of India Venkaiah Naidu ji ने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। उसके साथ साथ दोस्तों आध्यात्मिक गुरु हैं एक, उनका नाम है श्री श्री रामानंद स्वामी जी, तो उन्होंने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एप्लीकेशन को बनाया क्यों गया है। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं इंडिया में ज़्यादातर एप्लीकेशन जो है वो बाहर की यूज़ होती हैं। मान लीजिए अभी चाइना की बंद हो गई हैं, बहुत सी ऐसी कंट्री हैं, अमेरिका है, यूरोप है और बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनकी एप्लीकेशन इंडिया में यूज़ होती है। अगर आप फेसबुक और व्हाट्सअप भी यूज़ करते हैं तो ये दोनों इंडियन नहीं हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपको ना तो फेसबुक यूज़ करने की ज़रूरत होगी और ना ही यहाँ पर आपको whatsApp यूज़ करने की ज़रूरत होगी। दोस्तों दोनों का मेल है, यहाँ पर आपको फेसबुक और whatsApp दोनों की ही चीज़ें मिल जाती हैं इसी एप्लीकेशन में। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करना है और कैसे इसमें अपना अकाउंट बनाना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप अपने प्ले स्टोर से जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको गेट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गेट स्टार्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों सात लैंग्वेज दी गई है, तो यहाँ पर मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना होगा और मोबाइल नंबर दोस्तों आपको वही देना होगा जो आपके फ़ोन में हो। तो मैं सिंपली यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर दे देता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक एसएमएस आएगा जिसमें मेरा ओटीपी आएगा, तो मैं वो ओटीपी डाल लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करना है। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हमारा जो ओटीपी है वो यहाँ पर आ चुका है, तो हम सिंपली यहाँ पर टाइप कर देते हैं अपना ओटीपी और उसके बाद यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना होगा, तो मैं यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना लास्ट नेम डालना होगा, तो मैं यहाँ पर अपना लास्ट नेम भी डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड सेलेक्ट करना होगा। कोई भी आप पासवर्ड चूज कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे वो पासवर्ड आप याद रखें, बस आपको इतना ही करना है। तो मैं सिंपली यहाँ पर अपना पासवर्ड भी डाल लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर और भी बहुत सारे कार्य करने हैं, तो मैं वो भी यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ। आपको इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को स्किप कर दिया तो यहाँ पर आप कुछ भी मिस कर सकते हैं, और दोस्तों मैं नहीं चाहता, ये एक भारतीय ऐप है कि आप इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ भी मिस करें। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है। उसके बाद मैं ओके पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ ओके पर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ गया है।
अब दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अगर दोस्तों आपके कॉन्टैक्ट में कोई भी इस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा है तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, वो आपके सामने आ जाएगा। तो अभी मैं यहाँ से सिंपली स्केप कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ से स्केप करता हूँ तो मेरे सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर सिंपली आपको स्केप कर देना है। स्केप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो हमारी जो चैट है यहाँ पर ये आएगी। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको स्टार्टिंग से बता देता हूँ कौन कौन से ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है हब का, दूसरा मिलता है सोशल का, तीसरा मिलता है चैट का, चौथा मिलता है अलर्ट का और पांचवा आपको सेटिंग का मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आप किसी को कॉल करना चाहें तो यहाँ पर आप कॉल भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ whatsApp की तरह इस एप्लीकेशन को भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इस एप्लीकेशन को Facebook की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। अब वो दोस्तों कैसे करेंगे, तो उसके लिए दोस्तों आपको सिंपली हब पर जाना होगा। जैसे आप हब पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे अपडेट मिलते रहेंगे, बहुत सारी जानकारी मिलती रहेगी। अगर आप Facebook पर गेम खेलते हैं तो यहाँ पर भी आपको Facebook वाले गेम मिल जाएंगे जो आप यहाँ पर खेलना चाहते हैं। दोस्तों अगर आप यहाँ पर शॉपिंग करना चाहते हैं वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे शॉप्स भी मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको बॉलीवुड की जानकारी भी मिल जाएगी, आपको बहुत कुछ मिल जाएगा इसी एप्लीकेशन में। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं सोशल के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने एक ऑप्शन होगा सोशल का, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ गया है। अब दोस्तों ये जो पेज है ये बिल्कुल सेम टू सेम आपको Facebook जैसा मिलने वाला है। यहाँ पर आपको कोई भी इंटरफेस चेंज नहीं मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने डिस्कवर का फीचर है और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने फीड्स का फीचर है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप कोई भी पोस्ट करना चाहते हैं तो आपको सिंपली प्लस के निशान पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप सिंपली कोई भी पोस्ट कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आप चाहें तो यहाँ से भी पोस्ट कर सकते हैं और आप कोई पोस्ट सर्च करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है पोस्ट सर्च करने का। आप इसे Facebook की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको सिंपली पोस्ट करके दिखा देता हूँ। अगर आप यहाँ पर कुछ भी पोस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कोई भी बैकग्राउंड चूज कर सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर अपना एक वाइट ही बैकग्राउंड ले लेता हूँ। उसके बाद मैं सिर्फ यहाँ पर लिख देता हूँ अपने चैनल का नाम। तो यहाँ पर मेरे चैनल का नाम है 24 टेक सपोर्ट। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपने चैनल का नाम डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों सिंपली पोस्ट पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं पोस्ट पर क्लिक करता हूं तो यहां पर आप देखेंगे जो मेरा नाम है वो यहां पर आ चुका है। उसके साथ साथ मेरे चैनल का नाम भी यहां पर आ चुका है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं आप इस एप्लीकेशन में किस तरीके से whatsApp चलाएंगे। तो whatsApp चलाने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर चैट के निशान पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपके कॉन्टैक्ट में कोई भी इस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा है तो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं किसी नए कॉन्टैक्ट पर कोई भी मैसेज करना तो यहाँ आपको प्लस का निशान मिल जाएगा।
आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो फ़ोन बुक है वो यहाँ पर आ जाएगा। आपको सिंपली इसे अलाउड कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर इसे अलाउड करते हैं तो यहाँ पर ये थोड़ा सा वेटिंग लेगा और यहाँ पर जो भी आपका कॉन्टैक्ट होगा जिसमें आपका कोई भी फ्रेंड या रिलेटिव इस एप्लीकेशन को यूज कर रहा है तो उसका नंबर यहाँ पर आ जाएगा और आप यहाँ पर कोई भी मैसेज उस व्यक्ति को सेंड कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपको कॉलिंग करनी है तो कॉलिंग के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर धीरे धीरे मिल जाएंगे क्योंकि बिल्कुल नई एप्लीकेशन है, थोड़े बहुत बग्स हैं इस एप्लीकेशन में, लेकिन यहाँ पर आपको बहुत अच्छा यूज़र इंटरफेस मिलता है। यहाँ पर आपको एक ही जगह सब कुछ मिल जाता है। उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक अलर्ट का ऑप्शन है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप यहाँ पर कुछ भी सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक और ऑप्शन है, यहाँ पर भी आपको कोई ना कोई एक्टिवेशन की जानकारी मिलती रहेगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेन चीज आ जाती है सेटिंग के बारे में। तो दोस्तों जैसे ही आप सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों अगर आप अपना खुद का कोई हैंडल बनाना चाहते हैं, जैसे कि ट्विटर हैंडल होते हैं, बिल्कुल आप इसी तरीके से अपना कोई भी हैंडल बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अपना एक हैंडल बना सकते हैं। आप इस एप्लीकेशन को ट्विटर की तरह भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपको अपनी प्रोफाइल एडिट करनी है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आप सिंपल तरीके से प्रोफाइल एडिट कर पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने अकाउंट की सेटिंग मिल जाती है, आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप दोस्तों अपना नाम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस डाल सकते हैं, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर होगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, पासवर्ड ही चेंज कर सकते हैं और चाहे तो यहाँ पर आप अपना अकाउंट भी डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्राइवेसी सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे और आपको यहाँ पर उनका जवाब देना है कि मैं इस एप्लीकेशन में क्या करना चाहता हूँ, क्या नहीं करना चाहता हूँ। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये जो एप्लीकेशन है ये मेड इन इंडिया है और गवर्नमेंट द्वारा बनाई गई है। यहाँ पर गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया है, तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी रीजन की वजह से कोई भी परेशानी नहीं आने वाली है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप यहाँ पर अपनी कोई मीडिया सेटिंग देखना चाहें तो यहाँ पर आप अपनी मीडिया सेटिंग देख सकते हैं। यहाँ पर आप अपने फ़ोन बुक में चेक कर सकते हैं कौन-कौन इस एप्लीकेशन को यूज़ करना है, आपका फ्रेंड। यहाँ पर आपको बहुत सारी डिटेल मिल जाती है। अब दोस्तों मेन बात कर लेते हैं आपको इस एप्लीकेशन में किस तरीके से पैसे कमाने हैं। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन जो है ये एक social media एप्लीकेशन है, यहाँ पर आप पैसे नहीं कमा पाएंगे और शायद इन फ्यूचर में इस एप्लीकेशन में कोई अपडेट आता है तो वहाँ पर भी आप पैसे कमा सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बोनस टिप दे दूं, इस एप्लीकेशन में दोस्तों आपको मनी ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलने वाला है बहुत ही जल्दी। आप इस एप्लीकेशन में कहीं भी पेमेंट कर पाएंगे बहुत ही आसानी के साथ। तो बस दोस्तों यही थी पूरी जानकारी इस एप्लीकेशन के बारे में। आशा करता हूं जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर जानकारी समझ में आ गई है तो इस वीडियो को दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि वो भी एक भारतीय ऐप यूज़ कर सकें। बस दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।